Hello everyone, I welcome to all of in this video. So guys, इस वीडियो में इंपॉर्टेंट अपडेट की बात करेंगे। SSC MTS की अगर हम 2024 की बात करें तो SSC MTS के जो फॉर्म है वो लगना स्टार्ट हो चुके हैं। कब से लगेंगे मैं पूरी डिटेल इस वीडियो में आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। लास्ट डेट क्या है एग्ज़ाम की, मतलब कि आपके फॉर्म की डेट, लास्ट डेट क्या है और अप्लाइंग डेट कब से ये फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं। रिक्रूटमेंट 2024 का जो नोटिफिकेशन है कब तक ये हमें देखने को मिलेगा। एग्ज़ाम डेट मैं आपको बता दूं कि जुलाई और अगस्त की रखी गई है और फीस कितनी रहने वाली है ये अब डिपेंड करता है, क्योंकि कुछ रिजर्व कैटेगरी होती है जिनकी फ़ीस को एग्जाम्प्टेड रखा जाता है। क्वालिफिकेशन इसकी टेंथ पास ही रहती है और आप अगर आप टेंथ पास हो, ट्वेल्थ पास हो, ग्रेजुएट भी हो, अगर आपकी एज इस एज के बीच में होगी तो आप इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि ये आपका वन डे एग्ज़ाम होता है। ऐसे तो ये सीबीटी मोड पर रहेगा आपका ये एमटीएस का एग्ज़ाम, बट ये एक ही एग्ज़ाम आपको देना है, उसके बाद आपका कोई मेंस एग्ज़ाम वगैरह नहीं होगा, सिर्फ एक ही एग्ज़ाम पे इसकी सिलेक्शन होती है। इसमें दो तरह की पोस्टेज होती हैं, उनके बारे में बात कर लेते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। जॉब्स के रिगार्डिंग कोई भी अपडेट होगा हम आपको ज़रूर प्रोवाइड करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे दिया कि, कि वैकेंसीज़ की अभी तक कोई बात नहीं करी है। देखो जैसे ही नोटिफिकेशन आउट किया जाता है तो तब क्या होगा, एक नोटिफिकेशन में आपकी वैकेंसी भी अपडेट कर दी जाएगी कि वैकेंसीज़ कितनी। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन है इनकी फॉर्म आप सेवन्थ मई से लेके सिक्स जून तक आप अप्लाई कर सकते हो, यानी कि कल से, कल सेवन्थ मई है और कल से आप अपना फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। और आपकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, देखो अगर आपको हवलदार के लिए फॉर्म को अप्लाई करना है तो आपकी टेंथ पास होनी चाहिए और एज जो है आपकी एटीन टू ट्वेंटी फाइव होनी चाहिए। और आपकी एज अगर ट्वेंटी सेवन है तो तभी भी चलेगी अगर आपको हवलदार के लिए हो। एमटीएस की अगर मैं बात करूँ तो एमटीएस के लिए जो आपकी एज है वो एटीन टू सिर्फ ट्वेंटी फाइव ही होनी चाहिए और हवलदार के लिए जो आपकी एज है वो आपकी ट्वेंटी सेवन तक होनी चाहिए। क्या एज रिलैक्सेशन है? बिल्कुल है, यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे सबसे पहले आता है कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। पेपर वन आपका ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा, फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट एफिशिएंसी जो टेस्ट होगा वो हवलदार की पोस्ट के लिए होगा। बाकी अगर मैं बात करूँ एमटीएस की, एमटीएस में ऐसा कुछ नहीं है। उसके बाद इन चीज़ों के बारे में हम बात कर चुके हैं। और एग्ज़ाम डेट की यहाँ पे बात कर लो कि SSC MTS का जो डेट है एग्ज़ाम का जुलाई, यानी कि कहने का मतलब कि एंडिंग जुलाई में आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो सकते हैं। हो सकता है अगस्त में ही सिलसिला स्टार्ट हो जाए इनका, क्योंकि आपके आईबीपीएस के आरआरबी के एग्ज़ाम भी उसी मंथ में है। बाकी एज रिलैक्सेशन की आप यहाँ पे बात कर सकते हो। अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हो तो आपको फाइव ईयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलेगा एमटीएस में भी और हवलदार में। हवलदार में फिर आपकी एज थर्टी टू है और एमटीएस में थर्टी है। ओबीसी कैटेगरी की भी अगर बात की जाए तो फाइव ईयर्स की रिजर्वेशन है। पीडब्ल्यू के लिए अनरिजर्व के लिए टेन ईयर्स है, पीडब्ल्यू ओबीसी वालों के लिए थर्टीन ईयर्स की और पीडब्ल्यू डी एस सी और एस टी वालों के लिए पंद्रह साल की रिजर्वेशन रखी गई है। तो आप इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई कीजिएगा, और क्योंकि एग्ज़ाम देना भी बहुत बड़ी बात होती है और इस तरह से नहीं करना है कि हमने प्रिपरेशन नहीं करी है। तो SSC MTS का ये एग्ज़ाम है, इसमें कुछ ज़्यादा चीज़ें तो नहीं आती हैं, बट आपकी रीजनिंग होती है, मैथ होती है और इंग्लिश होती है और जीके रहती है। तो ये चार कंपोनेंट यहाँ पे रहते हैं जो कि आपको कवर करने होते हैं। बट एमटीएस में भी अब थोड़ी चीज़ें चेंज कर दी गई हैं, एग्ज़ाम के पैटर्न में चेंजेस हैं। तो आ, और उसके बाद बात की जाए तो आरपीएफ की, आरपीएफ के भी फॉर्म अभी लग रहे हैं कांस्टेबल के, तो आप ज़रूर लगाइएगा और प्रिपेयर करते रहिए एग्ज़ाम की, कोई ना कोई आपका एग्ज़ाम ज़रूर क्रैक होगा। देखो जेकेएसएसबी की तो तैयारी आप कर रहे हो, जेकेएसएसबी के साथ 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 आपको अल्टरनेट लेके भी चलना है। अल्टरनेट मैंने आरपीएफ भी अब आपके हाथ में, आरपीएफ के फॉर्म अप्लाई कर दो, क्योंकि ये जेके भी कांस्टेबल का आपका एक सहारा बन जाएगा। दूसरी बात करूँ यहाँ पे एमटीएस को भी कर सकते हो आप, सीजीएल को कर, एमटीएस में जो चीज़ें होंगी वो जेकेएसएसबी में काम आएंगी, जेकेएसएसबी में काम आएंगी यानी कि जेकेपी में भी काम आएंगी। उसके बाद अगर आप और किसी एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हो तो I B P S R R B bank की तैयारी कर लो। तो ये जो आरआरबी बैंक की अगर क्लर्क की तैयारी करोगे तो आप ये आपकी आएगी जेके बैंक के काम में, जेके बैंक के काम ही आपकी तैयारी वहाँ पे आ जाएगी। सो इस वीडियो में मैं इतना ही रखूँगा, मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वो bye, take care. Jobs update पाने के लिए JK practice को ज़रूर सब्सक्राइब करें।